Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की स्टूडियो में बात करने वाले हैं Delhi district court group C exam के नए अपडेट के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपने एग्जाम दे दिया है Delhi district court group C का या देने वाले हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कैटेगरी वाइज कट ऑफ क्या रहने वाली है Delhi district court group C की, और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट जानकारी आपको मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक देखिए। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इसी तरह की इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे मिस ना हो सके। और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करिए। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ अट्ठाईस फरवरी के दिन सभी बच्चों का एग्ज़ाम हो चुका है। I hope सभी का एग्ज़ाम अच्छा हुआ। और मैंने यहाँ कम्युनिटी टैब में आप सभी से पूछा कितने क्वेश्चंस आपने अटैम्प्ट करे। बहुत सारे बच्चों ने नब्बे परसेंट नब्बे प्लस क्वेश्चंस को अटैम्प्ट कर रखा है। तो बात करें यहाँ क्या कट ऑफ जा सकती है रिटन एग्ज़ाम में। तो दोस्तों, यहाँ जो O M R based M C Q test था आपका एग्ज़ाम में, यहाँ कट ऑफ आपकी सेवेंटी प्लस कट ऑफ जा सकती है जनरल कैंडिडेट्स के लिए, और ओबीसी के लिए इसी हिसाब से थोड़ी बहुत कम हो जाएगी, कह सकते हैं अड़सठ या 65 के बीच में ऐसी ही कुछ कट ऑफ रहेगी। हालांकि मैंने आपको क्वालिफाइंग मार्क्स पहले भी बता दिए थे, आपके अगर 50 मार्क्स आ जाते हैं एमसीक्यू टेस्ट में तो आप आसानी से क्वालिफाई कर जाएंगे, इंटरव्यू के लिए आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आपका 50 मार्क्स आ जाता है। तो दोस्तों, यहाँ आपको क्या करना है, जैसे ही रिजल्ट आए आपको देखना है और एग्ज़ाम कह सकते हैं इंटरव्यू के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना है। तो मैं आप सभी जिन बच्चों का एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है, सात तारीख को होने वाला है, तो उन सभी को यही कहना चाहूँगा, पेपर बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि आसान आ रहा है, टाइम का इशू हो रहा है कि टाइम उनको कम मिल रहा है, तो आप सभी को जल्द से जल्द पेपर को सॉल्व कर लेना है ताकि कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। एग्ज़ाम ईजी आप सभी आसानी से अटैम्प्ट कर सकते हैं, अच्छे खासे एग्ज़ाम में नंबर ला सकते हैं। तो माइनस मार्किंग भी है, तो इस बात का ध्यान रखना है। आपको सही से क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, जो आंसर नहीं पता है उसको बिल्कुल भी नहीं छूने की ज़रूरत है, आपको सही सही आंसर जो पता है वही क्वेश्चंस करिए। दोस्तों, एग्ज़ाम के बाद आपका रिज़ल्ट भी जल्द ही जारी किया जाएगा। जैसे एग्ज़ाम जल्दी हुआ है वैसे ही आपका रिज़ल्ट भी आपका मार्च के लास्ट वीक या कह सकते हैं अप्रैल के फर्स्ट वीक तक रिज़ल्ट भी जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। अब बात करें रिज़ल्ट आने के बाद आपका इंटरव्यू होगा, जो कि इंटरव्यू पंद्रह मार्क्स का लिया जाएगा। अब इंटरव्यू में पंद्रह मार्क्स में से आपको पाँच मार्क्स या पाँच मार्क्स जनरल कैंडिडेट्स के लिए हैं, आपको क्वालिफाई करने के लिए। अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद फाइनल कट ऑफ क्रिएट की जाएगी। तो आपको कम से कम पाँच मार्क्स तो लाने हैं। और इसके बाद बात करें, अगर आपका कह सकते हैं रिटन एग्जाम में कम मार्क्स आए हैं तो आपको इंटरव्यू के लिए अच्छे से प्रिपेयर करना है ताकि इंटरव्यू में अच्छे मार्क्स गेन करके आप अच्छी खासी कट ऑफ बना सके अपने लिए। तो दोस्तों, अच्छे से प्रिपेयर करें। आप सभी का अगर एग्ज़ाम नहीं हुआ है इंटरव्यू के लिए भी अच्छी तैयारी कर लें। अब बात करें, यहाँ बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि जो नेक्स्ट एग्ज़ाम होने वाला सात तारीख का, उसका एडमिट कार्ड कब तक आएगा। तो दोस्तों, यहाँ जो एडमिट कार्ड है वो जल्द जारी कर दिया जाएगा। दो से तीन दिनों के अंदर आपको एडमिट कार्ड देखने को मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको अपडेट मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ कुछ बच्चे कह रहे थे रिजल्ट, तो रिजल्ट का तो मैंने बता ही दिया, आपको रिजल्ट जल्दी देखने को मिलेगा। आंसर की भी आपको जल्द ही देखने को मिलेगी। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको विजिट करते रहना है।
और भी बहुत सारी न्यूज़ वायरल हो जाते हैं कई बार कि बहुत सारे बच्चे डाउट में रहते हैं कि यहाँ पेपर लीक हो चुका है। तो दोस्तों ऐसा कुछ भी इशू नहीं है, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका आंसर की भी मार्च के कह सकते हैं मार्च 15 से 20 मार्च के बीच में आपका आंसर की भी जारी कर दिया जाएगा। तो अगर आपको कोई भी डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, ज़रूर रिप्लाई मिलेगा। और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर करिए। धन्यवाद।